बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये फर्स्ट ईयर क्लास स्टूडेंट्स की poem number one the character of happy life. जितनी भी पोएम्स हैं सेवन पोएम्स उनके MCQs हैं। Let's start. Poem number one the character of happy life. ठीक है। The strong retreat for a happy man is his conscience. ठीक है, एक खुश नसीब या खुश नसीब शख्स के लिए कॉन्शियंस जो है, उसका ज़मीर जो है, वही सब कुछ है। According to the poet, a happy man cares much about character. Poetess, poet के मुताबिक एक हैप्पी मैन जो है वो अपने किरदार की बहुत, किरदार का बहुत मतलब किरदार जो है उसका बहुत ख्याल रखता है। A happy man's armour is his dash thought, honest thought. एक हैप्पी मैन खुश, खुशकिस्मत शख्स या खुश शख्स का जो आर्मर होता है, ज़िरह होता है, वो उनका ईमानदारी होती है। A happy man's days are dash harmless. उनके दिन जो होते हैं बिना किसी नुकसान, किसी को भी नुकसान नहीं देता है वो। Dash is the utmost skill of an honest man. एक ईमानदार शख्स का एक अटमोस्ट स्किल मतलब बेहतरीन स्किल कौन सी है? ट्रुथ, सच्चाई। Number six, a happy man does not serve another's dash another's will. एक खुश किस्मत शख्स जो है दूसरों की मर्ज़ी के मुताबिक मतलब नहीं, अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जीता है। A happy man soul is always prepared for dash. एक हैप्पी मैन के सोल जो हमेशा डेथ के लिए प्रिपेयर्ड होता है। According to the poet the deepest wounds are always given by praise. शायर के मुताबिक जो डीपेस्ट गहरे ज़ख्म होते हैं वो तारीफ़ से दिए जाते हैं, praise. The character of happy life is written by Sir Henry Wotton. ये जो कैरेक्टर ऑफ हैप्पी लाइफ है पोएम किस, किसने लिखा है? सर हेनरी वॉटन ने। There are dash stanzas in the poem the character of happy life. Six stanzas हैं इस पोएम में। ठीक है, ये टेन MCQs इंपॉर्टेंट थे। Number two, don't quit. The figure the figure of speech in the silver tint of the cloud of doubt is dash. Personification है ये। पर्सोनिफिकेशन का मतलब है नॉन लिविंग थिंग्स को लिविंग थिंग्स जैसी क्वालिटीज़ देना। जैसे कि क्लाउड को डाउट की क्वालिटी, डाउट क्लाउड शक कर सकता है क्या, लेकिन ये नॉन लिविंग थिंग्स है, इसको लिविंग थिंग्स की क्वालिटी दी गई है, इसलिए ये पर्सोनिफिकेशन है। When things seem worst we should dash stick to them. जब चीज़ें बहुत ख़राब हो जाएं, बुरी हो जाएं, उसको हम चिपके रहें, उसको छोड़ें नहीं हम लोग आखिरी हद तक। You might succeed with another blow means you continue struggle. आप एक बिलो मतलब एक दूसरी, आपको दूसरा गिर मतलब नुकसान पहुंचेगा, दूसरी हार मिलेगी तो आप फिर कामयाब हो सकते हैं। तो स्ट्रगल कंटिन्यू रखें अपनी। The struggle struggler learns to Too late that he, जो स्ट्रगलर होते हैं बड़ी देर से सीखते हैं कि भाई was close to his victory, जो स्ट्रगल जिद्दोजहद करते हैं बड़ी देर से उनको पता है हम तो करीब थे, हमने क्यों हार मान दी, क्यों छोड़ दिया, कामयाबी तो बिल्कुल इसके बाद में आने वाली थी। The moral of the poem is that we should dash face challenges of life. इस पोएम का जो डोंट क्विट का मॉरल है कि हमें चैलेंजेस, मुकाबले जो ज़िंदगी के होते हैं, मुश्किलातें जो ज़िंदगी होती है, उसको फेस करना चाहिए। So stick, number seven, so stick to the fight where you are hardest hit. अगर आपको हार्डेस्ट हिट है, सामने बहुत मुश्किल कठिन है ज़िंदगी या गोल आपका, तो फिर भी आपने कोशिश जारी रखनी है, फिर भी आपने हार नहीं माननी है। The phrase golden crown means victory. Golden crown का मतलब होता है सोनी, सोनारा ताज जो होता है, लेकिन यहाँ पे विक्ट्री, कामयाबी। In the first stanza of the poem the word sigh symbolises regret. Sigh कभी कभार हम ना पछताते हैं, मतलब जो गुनाह करके या मतलब थक जाते हैं काम कर करके, मेहनत करके, फिर साय सांस लेते हैं, पछताने वाली सांस भी हमें कुछ भी नहीं मिला, इसको बोलते हैं। The poem Don't Quit is written by Edgar Allan Guest ने लिखा है ये पोएम। इब्राहिम लिंकन, अच्छा इसमें इस पोएम में कुछ चंद पर्सनालिटीज़ दी गई हैं, इसके बारे में भी MCQs आ सकते हैं। पोएम में देखेंगे ना, वहाँ पे एक तस्वीरें भी हैं, इब्राहिम लिंकन की तस्वीर है और उसके अलावा अल्बर्ट आइंस्टाइन की भी है शायद, और उसके अलावा एक और भी है जो उन्होंने हैरी पॉटर लिखा था, ठीक है, रोलिंग की। तो Abraham Lincoln was the president of, किसके प्रेसिडेंट थे वो? USA, United States of America के थे। Abraham Lincoln failed in business three times, वो बिजनेस करते थे, तीन टाइम मरतबा फेल हुए थे। And failed campaigning dash times prior to the becoming the president of the United States. President थे यूनाइटेड स्टेट्स के, लेकिन चार मरतबा ये फेल हो चुके थे इस कैंपेन में, चार मरतबा इन्होंने हार, हार मतलब हार हारा था, फिर जीत गए थे। Sorry seven times, not four but seven times वो कैंपेनिंग कर रहे थे, फेल हो गए थे, sorry. Was expelled from the school and called mentally slow by his teachers. Albert Einstein को स्कूल से निकाल दिया गया था, ये तो मेंटली स्लो है, ये तो इसका माइंड तेज़ नहीं है, शार्प नहीं है। लेकिन अल्बर्ट आइंस्टाइन फिर साइंसदान बने थे। The novel Harry Potter was rejected by dash publishing house. बारह मरतबा इन्होंने हैरी पॉटर की जो राइटर थी, उन वुमेन थी, उन्होंने कहा बारह मरतबा गई थी किसी पब्लिशर के लिए, भाई इसको पब्लिश करो, सब ने कहा भाई रिजेक्ट करिए, ये नहीं चलेगा। लेकिन वो वर्ल्ड बेस्ट सेलर नॉवेल बना था हैरी पॉटर, आपने मूवी भी देखी होगी। Dash is the novelist of Harry Potter, J K Rowling जो थी उसकी नॉवेलिस्ट थी, ठीक है। नंबर फोर पोएम है ओजेमेंडियस।
Ozymandias is a poem depicting that the life is transient, life transient है, चेंज होने वाली ज़िंदगी है, एक जगह नहीं है ज़िंदगी। हम मगरूर नहीं होना चाहिए भाई हम सब कुछ है, नहीं। अगर पैसा है, हमारी सैलरी मिल रही है, टीचिंग कर रहे हैं, सैलरी मिल रही है, तो हमें मगरूर नहीं होना चाहिए कि भाई हमारे पास अब पैसा आ गया है, ठीक है। तो ज़िंदगी ट्रांजिएंट होती है, कभी भी अल्लाह खैर करे, मतलब आपके साथी या कोई और किसी पे भार सकते हैं आप लोग, ठीक है। The poet met a traveller from dash an ancient land, एक एंशंट लैंड से, मतलब इजिप्ट की बात हो रही है। The traveller told the poet that he had seen dash in the desert statue, एक मूर्त देखी थी। The words on the base of the statue tell us that the king Ozymandias was a dash king, proud king. Statue पे जो वर्ड लिखे हुए थे उसका मतलब था ये प्राउड किंग थे, बादशाह थे, गुरूर मगरूर। The message of the poem of for all powerful authority and glory is nothing me remains. जितनी भी ताकत थी या अथॉरिटी थी, कुछ भी चीज़ नहीं रहती है, सारी ताकत चली जाती है। In the poem Ozymandias the condition of the statue is bad, बिल्कुल ख़राब हालत में था, रेचड हालत में था। My name is Ozymandias, king of kings is a dash literary device, ये आयरनी है, this is irony. One of the one of the following lines does not make use of alliteration in the poem. Alliteration नहीं है ये following line. Alliteration means same same sound. देखो ना, lone and level sands, ये ऊपर देखो lone and level sands stretch, ठीक है ना। इसको सॉरी सॉरी इसको तो हम एलिट्रेशन नहीं कहे, एलिट्रेशन है ये, ठीक है ना। सेकंड जो देख लें, I met I met a traveller from an antique land, an antique, ठीक है, ये भी एलिट्रेशन है। Nothing beside remains round the decay, nothing besides remains round, remains round, alliteration है, सेम साउंड रिपीट हो रहा है। इसमें half sunk a shattered visage lies whose frown, इसमें कोई भी रिपीटिंग साउंड नहीं है, ये एलिट्रेशन नहीं है, ठीक है। The poem Ozymandias is written by dash, Percy Bysshe Shelley ने लिखा था, ये रोमांटिक पोएट थे। John Keats, William Wordsworth, S T Coleridge, Lord Byron इसके दौर के थे। The poem Ozymandias is a dash sonnet है, ये चौदह लाइन का पोइम है, ठीक है। There are dash lines in the poem Ozymandias, fourteen line, sonnet है तो फोर्टीन लाइन्स होंगी। नेक्स्ट पोइम है number four, good timber. The poem explains to us that good qualities always develop in hardship. अच्छी क्वालिटीज हमेशा हार्डशिप में, मुश्किलात में निखरती हैं। Never became a forest king means never required a prominent position, कभी भी अच्छी पोजीशन नहीं हासिल की। But lived and died as began, points out towards dash human being and effortless, जैसे आए वैसे मर गए, एफर्टलेस जिंदगी जो होती है। In the poem Good Timber the poet discusses the themes of nature, struggle and fulfilment. इसमें थीम्स ये हैं, नेचर का, स्ट्रगल का और फुलफिलमेंट का। The poem teaches us that the people reach their true potential by overcoming adversities, मुश्किलातों को मुश्किलातों को काबू पाना, यही सब कुछ है। But lived and died a scurvy thing means lived an an unimportant life. Scurvy things mean unimportant life. By sun and go cold by rain and snow is a dash device, literary device. ये ऑक्सीमोरॉन है। ऑक्सीमोरॉन का मतलब है एक ही वर्ड में, एक ही लाइन में दो अलग-अलग अपोजिट जो वर्ड होते हैं, जैसे सन अपोजिट है कोल्ड का, रेन अपोजिट है स्नो का, बर्फ़ का, ठीक है। ब्रोकन ब्रांचेस, ये एलिट्रेशन है। Broken branches in stanza is example of metaphor भी नहीं है, सिमिली भी नहीं है, हाइपरबोले भी नहीं है, एलिट्रेशन है ब्रोकन ब्रांचेस, क्योंकि रिपीटेशन है साउंड, ठीक है, तो नन ऑफ दियम है। The poem Good Timber is written by Douglas Malloch. Good timber does not grow with ease, आसानी से गुड टिम्बर नहीं ग्रो होते हैं। नेक्स्ट पोएम है Lucy Gray, number 5 poem. The poet chance to see Lucy at the break of the day, शुरू में वाले दिन में। Number 2, Lucy's father asked Lucy to go to the town with the lantern to bring her mother. अपनी बेटी को भेजा था ल्यूसी को, ल्यूसी के अब्बी ने, अब्बू ने भेजा था कि अम्मी को लेकर आओ और ये लालटेन लेकर जाओ, ठीक है, काम आएगी तूफान में, अंधेरे में, अंधेरे में, आंधी में। Lucy reply to her that she would dash go to the town to take her back her mother. उन्होंने कहा ग्लैडली, ल्यूसी ने कहा मैं ग्लैडली खुशी से जाऊंगी, लेकिन टाइम बहुत गुजर चुका है। Lucy could not reach the town because she lost her way in storm. वो तूफान में रास्ता भूल गई थी बेचारी, फिर वो पहुंच नहीं पाई थी शहर में जहाँ पे उनकी अम्मी थी। The wooden bridge was at a distance of dash from Lucy's home furlong. Furlong कुछ मीटर को कहते हैं, इतने ही दूरी पे था वो वुडन ब्रिज जहाँ पे ल्यूसी गिर गई थी। Lucy's parents became certain of her death when they saw her footprints. Lucy के जब फुटप्रिंट्स देखे, एक जगह पे फुटप्रिंट्स गायब हो गए, तो उन जान लिया कि भाई ये ल्यूसी मर गई। Some people still believe that Lucy can be seen in wind. हवाओं में ल्यूसी अब मिल रही है, हवाओं में उनकी आवाज़ें आ रही हैं। People believe Lucy can be seen doing these activities except, लोग कहते हैं कि ल्यूसी सारी चीज़ें करती थी लेकिन ये नहीं, टॉकिंग टू पीपल, लोगों से बात नहीं, वो बड़ी बिल्कुल शाय थी, उनका कोई दोस्त नहीं था, कॉमरेड नहीं था, कुछ भी नहीं था। The poem Lucy Gray is written by William Wordsworth, ये शेले के दौर के थे। Lucy Gray is a dash ballad, romantic ballad. William Wordsworth romantic poetry के फाउंडर थे, ठीक है, याद रहे, इंग्लैंड के थे। Lucy Gray and her parents lived near a moor, एक दलदल के करीब रहते थे। Lucy Gray was a solitary child, वो तनहा चाइल्ड थी। Number 13, Lucy took a dash with her while going to fetch her mother lantern. Father वो लालटेन लेकर गई थी। Father was working at the time of afternoon, दोपहर का वक्त का। The parents trace the dash of Lucy to reach search her foot marks of Lucy. उन, उन्होंने फुट मार्क्स सर्च किए ल्यूसी के, ठीक है। नंबर 6 पोएम है the Abbot of Canterbury. The ballad, ये बैलेड है। The ballad the Abbot of Canterbury is narrated in a dash first and third person. First mean I, we, और third person he, she, it या दे में, यू नहीं। The poet says to the reader that he is going to tell a dash story, funny story. Merry, merry मतलब फनी।
King John was number three jealous of Abbot's housekeeping and high renown उनकी मशहूरी famous renown mean famous. King John feared that the abbot was working against his crown. King John डरते थे कि एबट जो है उनके ताज या उनकी सल्तनत के खिलाफ हैं। King John told the abbot if he did not answer his three questions he would be beheaded, sir काटा जाएगा। After listening to the king's question the abbot wrote to dash universities, Oxford और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी वो गए थे। The abbot requested the king to give him dash weeks space, three weeks space. Abbot ने कहा मुझे तीन हफ्तों का टाइम दो, मैं आपको बता दूंगा। While going back to his home town the abbot met a shepherd. घर में जैसे ही आए वो पहले पहले शेफर्ड से मिले। The shepherd demanded abbot to dash answer king's question, horse and dress. Shepherd ने कहा मुझे हॉर्स एंड ड्रेस दे दो, मैं आंसर दूंगा। The poem Abbot of Canterbury is written by anonymous. इसके राइटर का पता ही नहीं है। The name of the king was John. King का नाम क्या था? John. This is the story of dash country, England के मुल्क की थी। The abbot dash man in his house every day. वो हंड्रेड मैन अपने घर में रखते थे खिदमत के लिए। Dash servants were always in gold coins. उन हंड्रेड में से पचास जो थे नौकर ऐसे थे जिनको गोल्ड कॉइन्स, सोने की चेन पहनी हुई थी। Fifty. The king ask dash question from the abbot. तीन क्वेश्चन पूछता है। The first was about the dash of the king, price of the king. पहला जो होता है भाई किंग की प्राइस क्या है। Dash told the answers to the king. Shepherd बताता है answers. Hazrat Isa was sold in dash pence, thirty pence, तीस पेंस में भेजा गया था हज़रत ईसा को। According to the shepherd the exact price of the King John is twenty nine pence. King John की जो प्राइस है ट्वेंटी नाइन पेंस है। According to the shepherd the King John can visit the world within dash hours, twenty four hours. The king offered shepherd a nobles dash nobles a week, four nobles. King ने कहा था शेफर्ड को मैं आपको चार नोबल दूंगा, हर वक्त आपकी खिदमत में लगे रहेंगे। लास्ट पोएम है king poem number seven, selection from Sur Khahori. Khahoris trouble their bodies to attain their goal, मकसद के लिए। Khahoris face severe dash while achieving their goals, all of them. वो क्रिटिसिज्म बर्दाश्त करते हैं, कंडीशन शर्तें हैं उनके ऊपर, हार्डशिप मुश्किलातें हैं। Khahoris never take their dash when they have goals, care, अपनी केयर संभाल नहीं करते, वो बस अपने मकसद के पीछे भागते रहते हैं। Khahoris faces Khahoris face faces are dry, on their feet are slippers, old मतलब जुत्ती जो होती है पुरानी होती है, एंड टॉन फटी होती है, शोज the hardship. देख खावड़ी बहुत मुश्किल में होते हैं। Khahori recognition is like raft in shaft ocean. Khahori को आपने पहचान लिया तो एक आपको ओशन समंदर में एक तख्ता मिल गया जम उसका आ, लकड़ी का।
Khaoris can be found even where there is no trace of birds जहाँ पे परिंदे भी नहीं जाते हैं वहाँ पे आपको खावड़ी मिलेंगे। In fourth stanza the word save is used in sense of safety भी एक्सेप्ट भी। ये दोनों में मुझे शक है, ठीक है ना? कंफ्यूजन है, दोनों में शक है मुझे। आप लोग खुद समझ लीजिएगा, ठीक है? मैं दोनों में मतलब वर्ड में आ, नहीं पहचान पाया कौन सा सही है। सेफ्टी भी हो सकता है एक्सेप्ट भी हो सकता है। आप फोर्थ स्टेंजा को पढ़िएगा। True seekers can only be known to those who are for spiritual realm ठीक है ना? जो रूहानी ताकत रखते हैं उनके लिए उनके लिए उनको ही ट्रू ट्रू सीकर जो होते हैं उनको मतलब वो उनको ही जान पाएंगे, ठीक है? The verses selection from Sur Khahori are Shah Latif की हैं। The verses selection from Sur Khahori are translated by Amina Khamisani ने ट्रांसलेट किए हैं, ठीक है? ये सारे MCQs थे पोइम के। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम प्ले के MCQs के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ और best of luck for your papers.